नमस्कार, आप देख रहे हैं Today24 News. मैं हूं आपके साथ साक्षी निर्वाण।
गांव टांडा सहुवाला में शराब के पैसे मांगने को लेकर दो युवकों ने एक युवक के सर पे ईंट से वार कर दिया, जिससे वह लहूलुहान हो गया और मौके पर ही दम तोड़ दिया। दोनों युवक घटना को अंजाम देकर फरार हो गए। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मृतक के शव को सील करके पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और दोनों आरोपियों को गिरफ्तार करके जेल भेजने की कवायद शुरू कर दी है। दरअसल बढ़ापुर थाना क्षेत्र के गांव टांडा साहुवाला निवासी अमित कुमार गांव के ही गोविंद यहां लग्न की दावत में गया हुआ था। वहां पर ब्रह्मपाल ऋषिपाल अमित से शराब पीने को पैसे मांगने लगा। पैसे देने से मना करने पर दोनों ने अमित के साथ गाली गलौज करने लगे। विरोध करने पर दोनों ने अमित को ईंट व डंडे से हमला कर मौत के घाट उतार दिया और शव को पास के घेर में फेंक दिया। रात में गांव के ही कुछ लोगों ने अमित के शव को पड़ा देखा तो परिजनों को सूचना दी। सूचना पर पहुंची परिजनों ने पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने देखा तो अमित मृत अवस्था में पड़ा हुआ है। बाद में पुलिस ने मामले में जांच पड़ताल की तो पूरा मामला खुलकर सामने आया। फिलहाल पुलिस ने हत्या का खुलासा करते हुए दोनों आरोपियों को जेल भेज दिया।
साहीवाला गांव में अमित नाम के व्यक्ति की जो शराब की हालत में था, शराब पीने का आदी था, उसी हालत में इसने दूसरे शराबी से जो ब्रह्मपाल और ऋषिपाल है, शराब की मांग किया, पैसे की मांग किया। दोनों में बात बढ़ी, मारपीट हुई, जिसमें अमित की डंडे की चोट की वजह से मौत हो गई। सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत कर विधिक कार्रवाई की जा रही है। ब्रह्मपाल और ऋषिपाल को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है।